है अआइट हेलो दोस्तों तो हम देखेंगे रिंग का एक एक्जाम्प्ल देखते हैं हमने बहुत इपास यह कोई इंटीक्राइम् करणेन खरगण है तो सबसे पहले हम ले लेते हैं लेट st डी है हमारे पास डी को सेट को बोल देते एक integral domain, लेड बी एन integral domain, ठीक है, अगर हमारा characteristics 0 हो जाएगा तो हमें फ्लाइप्रूफ करना जोरत नहीं पड़ी कि प्राइम है, मतलब एक टाइम पर हमें प्रूफ करना है या तो जीरो होगा, जब जीरो होगा तब प्राइम नहीं ह होगा अगर 0 नहीं है उसका characteristics तो उस टाइम पर वो प्राइम होगा ठीक है तो हमें पता है 0 is the smallest positive integer है तो smallest है तो obviously वो हो गई अगर उस टाइम पर न प्राइम नमबर नहीं होगा तो अगर theorem proof is obvious है अगर d हमारा एंगर हमारा जीरो होगा तो अगर हमारा characteristic 0 नहीं होगा तो फिर हमें प्रूफ करना होगा प्राइम तो हमें यहां पर आजूम करना पड़ेगा suppose that the characteristic of d is not equals to 0 अगर उसका characteristic 0 नहीं है तो हमें characteristic of d is prime p p for prime तो p हमारे यहां पर है prime number ठीए तो n क्या है n is the sum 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 n करते n क्या है तो मान लेते है suppose n characteristic n is the suppose n is the characteristic of integral domain d and हमारा characteristic integral domain d था हम्हें प्रूफ करना है n is prime था हम यह प्रूफ करना है n is prime हमें यह प्रूफ करना है तो हम मान लेते हैं रादिक्शन से करेंगे suppose n लिए निज निट प्राइम इस हम इस से प्रूफ करेंगे वाए से factors में लिख सकते हैं तो n can be written as n is equals to n1 into n2 ठीए वह और n1 और n2 कैसे होंगे n1 और n2 1 से बढ़े होंगे और छोटे होंगे n से ठीए strictly greater than one and strictly less than n ठीए और n1 और n2 क्या होने चाहिए इंटीजास होंगे obviously हम रियल नमर तो ले नहीं सकते हैं इंटीजास होंगे positive इंटीजास होंगे natural नमर ले लेते हैं क्योंकि positive बात कर रहे ना ठीए सो हमसा प्रूफ सब्सक्राइब कर रहे हैं कि एन हमारा प्राइम निंबर नहीं है तो इस टेंप हमें एन को ऐसा लिख सकते हैं तो हमने खिरम देखा था पीछे कि n.1 is equals to 0 अगर n हमारा यह है characteristic characteristic है तो n.1 हमारा 0 होगा अगर n.1 0 है तो वह characteristic n हमारा characteristic होगा ठीए तो consider n.1 is equals to 0 we have n की वह लिए पता है मैं into a a plus a plus a plus dot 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 plus a n times इसका मतलब यह होता है ठीए अब आपके n1 into n2.1 that means that 1 plus 1 plus dot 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 plus 1 how much times n1 into n2 times ठीए तो इसको हम ऐसा लिख सकते है 1 plus 1 plus dot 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 plus n1 dot 1 plus 1 plus dot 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 n2 that means that इसको हम अपीस से उल्टा यह है तो ऐसा लिख सकते है तो इसको हम लिख सकते है n1 into 1 dot n2 into 1 which is equals to 0 ठीए तो n1.1 and n2.1 यह दोनो कहा होंगे obviously integral में होंगे अपने so d क्या है हमारा d is an integral domain domain अब इसका मतलब क्या either this term is 0 और this term is 0 ठीए either n1.1 equals to 0 or n2.1 is equals to 0 that means that n1 equals to 0 or n2 is equals to 0 यह होगा ठीए इसका मतलब क्या either n1 is the characteristic of d और n2 is the characteristic of d ठीए बट हमें contradiction मिल गया इसका मतलब क्या हम बोल रहे है या तो n1 हमारा characteristic होगा या तो n2 हमारा characteristic होगा हना और characteristic क्या होता है smallest positive integer बट हमारा पास smallest positive integer हमने था n suppose किया है मतलब n की नीचे और कोई positive integer है ही नी मतलब n हमारा है जो characteristics होगा बट हापे तो मैं n1 मिल रहा है या तो n2 मिल रहा है आपे मैं contradiction मिल गया तो this is the contradiction तो this contradiction to the this is the contradiction to the fact that that n is the smallest positive integer n is the smallest positive integer तो हमने जो assume किया था वो हमारा assumption गलत है assumption हमारा यह था कि n हमारा prime नहीं है that should be n should be prime या पे हमने थेरम प्रूफ कर दिया example proof कर दिया